So hello everyone, science MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। STAFF NURSE और ANM वालों के लिए डबल खुशखबरी रहने वाली है, क्योंकि यहाँ पे STAFF NURSE और ANM की एक साथ डबल वैकेंसी जारी कर दी गई है। यहाँ पर आप ऑफिशियली देख सकते हो STAFF NURSE का वैकेंसी, इसी के साथ ANM का वैकेंसी काफ़ी सारा आपको दिखाई दे रहा होगा। अगर नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पे अगेन आपको STAFF NURSE का, इसी के साथ ANM का वैकेंसी काफ़ी सारा आपको दिखाई दे रहा होगा। इसके अलावा फार्मासिस्ट और पैरामेडिकल जैसे कि लैब टेक्नीशियन की पोस्ट भी यहाँ पे रहने वाली है। तो चलिए देख लेते हैं कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, सिलेक्शन का प्रोसीजर क्या रहेगा, फॉर्म का फीस क्या रहने वाला है, कितना सैलरी रहने वाला है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे, सर ANM की वैकेंसी लेके आओ, तो फाइनली आपके लिए ANM की वैकेंसी, फार्मासिस्ट की वैकेंसी भी हम लेके आ चुके हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखो आप STAFF NURSE NHM, ठीक है, कैटेगरी वाइज यहाँ पे पोस्ट आप देख सकते हो, अनरिजर्व्ड का, ओबीसी का, AWS, SC ST सभी कैटेगरी के लिए रखा गया है। इसी प्रकार ANM का अगर हम देखें तो यहाँ पे ANM RBSK, इसी प्रकार ANM MTC, इसी प्रकार आपका नौवें नंबर पे STAFF NURSE NUHM, यहाँ पे आप देख सकते हो फार्मासिस्ट, और इलेवन नंबर पे ANM, lab technician. और इसके अलावा और भी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि किस प्रकार से आपको, और ऑफिशियल वेबसाइट पे भी अपडेट आ चुका है, हम आपको दिखाएँगे। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन कोडरमा की तरफ से वैकेंसी को जारी कर दिया गया है। ये नोटिफिकेशन आप देख सकते हो, ये देखिए जिला स्वास्थ्य समिति कोडरमा। और आवेदन जमा कराने की अंतिम तिथि है 18 सितंबर 2024। 18 सितंबर 2024 इसकी क्लोजिंग डेट रहने वाली है। चलिए स्क्रॉल डाउन यहाँ पे कर लेते हैं और ये इसका फुल नोटिफिकेशन आप देख सकते हो, जैसे कि STAFF NURSE को लेके पूरा अपडेट इन्होंने दे रखा है। इसी प्रकार ANM वैकेंसी का पूरा यहाँ पे अपडेट इन्होंने दे रखा है, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए, कितना एक्सपीरियंस चाहिए या नहीं चाहिए, सब इसमें हम देखेंगे। और इसी प्रकार यहाँ पे हम आपको बताएँगे कि आपका सिलेक्शन किस प्रकार से होने वाला है। पहले तो ये नोटिफिकेशन आप देख सकते हो, ये देखिए आयु सीमा एज लिमिट को लेके भी अपडेट आ चुका है। यहाँ पे चयन की शर्तें क्या रहने वाली है वो भी आ चुका है, चयन की प्रक्रिया क्या रहने वाली है वो भी यहाँ पे आ चुका है, आवेदन की प्रक्रिया क्या रहने वाली है वो भी अपडेट आ चुका है। और ये इसका फॉर्म आप देख सकते हो। तो इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है पहले वहाँ पे भी अपडेट मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको विश्वास हो, ट्रस्ट हो।
जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, ये कोडरमा की ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। अब यहाँ पे करना क्या है आपको, नीचे स्क्रॉल डाउन आपको करना होगा और रिक्वायरमेंट का जो पेज है इसमें लास्ट में आपको दिख जाएगा, ये देखिए ये रहा। यहाँ पे रिक्वायरमेंट का पूरा नोटिफिकेशन आप देख सकते हो, इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे भी आ चुका है। तो जैसे हम यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करते हैं तो पूरा नोटिफिकेशन हमारे पास आ जाता है। सो चलिए, नोटिफिकेशन आ चुका है राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत। संविदा पे ये रहने वाली है, बाकी वैकेंसी अच्छी है, मैं यही कहूँगा। अब यहाँ पे इन्होंने बोला है कि आपको जो फॉर्म अप्लाई करना होगा वो ऑफलाइन तरीके से करना होगा, स्पीड पोस्ट के माध्यम से करना होगा, 18 सितंबर से पहले पहले करना होगा। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, चाहो तो आप नोट डाउन कर सकते हो। और STAFF NURSE के लिए कौन-कौन अप्लाई करेगा, दसवीं बारहवीं पास होना ज़रूरी है और J N M B S nursing वाले फॉर्म भर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन आपके झारखंड का होना चाहिए। इसी प्रकार डाटा मैनेजर और इसके अलावा ANM का देखो आप, ANM का वही है दसवीं बारहवीं और ANM का सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास, या तो आईएनसी से अप्रूवल हो या फिर झारखंड नर्सिंग काउंसलिंग से होना चाहिए। इसी प्रकार ANM MTC का देख सकते हो और एजुकेशन क्वालिफिकेशन दसवीं बारहवीं पास और ANM का सर्टिफिकेट आपके पास में होना चाहिए। क्लियर। ये नौवें नंबर पे आप फार्मासिस्ट, दसवें नंबर पे फार्मासिस्ट और नौवें नंबर पे STAFF NURSE NUHM का देख सकते हो। इसमें सेम वही जीएनएम वाले अप्लाई कर सकते हैं और रजिस्ट्रेशन आपके स्टेट का होना चाहिए। देखो हर स्टेट से वैकेंसी निकलती है, जिन्होंने सब्सक्राइब कर रखा होगा उनको पता है। अब यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपने देख लिया। अब बात करते हैं एज लिमिट की, आयु सीमा। तो अधिकतम यहाँ पे देखो सामान्य वर्ग वालों के लिए 35 और पिछड़ा वर्ग वालों के लिए 37 और अनुसूचित जाति जनजाति वालों के लिए यहाँ पे देख सकते हो आप चालीस अड़तीस दे रखा है, ठीक है। चयन की शर्तें क्या है, तो इसमें देखो आपका चयन किस प्रकार से किया जाएगा और क्या प्रक्रिया है। तो अभ्यर्थियों का चयन शैक्षणिक तकनीकी परीक्षा प्राप्त कर रिटन एग्जाम स्किल टेस्ट के माध्यम से किया जाएगा। सभी उम्मीदवार जो डाक स्पीड पोस्ट के द्वारा भेजना सुनिश्चित करें, ठीक है। और अंतिम रूप से तैयार की गई मेधावी सूची का यहाँ पर आप देख सकते हो और आवेदन की जो प्रक्रिया है वो यहाँ पे आप देख सकते हो किस प्रकार से आपको करना है। उपयुक्त योग्यता के अंतर्गत जन्म तिथि जिसमें मेंशन हो, जैसे कि दसवीं बारहवीं का मार्कशीट होना चाहिए, आपका नर्सिंग का डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए और ये सब डॉक्यूमेंट्स आप तैयार करके रखो। आवश्यक अंक पत्रों का प्रमाण पत्र होना चाहिए आपके पास। कुल मिला के सारे डॉक्यूमेंट्स काम आने वाले हैं। और जो फॉर्मेट में अभी आपको दिखा रहा हूँ ये वाला, पहले तो ये आपको भरना होगा, जिसमें आपका नाम, पता, एड्रेस और आपका परमानेंट एड्रेस, पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो यहाँ पे आपको लगाना होगा और आपका मैट्रिक्स, इंटर, ये सब जो भी आपने किया है वो यहाँ पे आपको फिलअप करना होगा। कार्य अनुभव आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा, जन्म तिथि वगैरह, सिग्नेचर वगैरह आपको करना होगा यहाँ पे। अब देखो, ये सब करने के बावजूद, पासपोर्ट साइज फ़ोटो लगाने के बावजूद आपको सारे डॉक्यूमेंट्स अटैच करने हैं और अटैच करके ये जो आप एड्रेस देख रहे हो उस पर आपको सेंड करना होगा। और पहले पीस भी देख लो कि आवेदन शुल्क कितना है। तो आवेदन शुल्क यहाँ पे कैटेगरी वाइज अलग अलग है, जैसे कि सामान्य वर्ग वालों के लिए, पिछड़ा वर्ग वालों के लिए, ठीक है, चार सौ रुपये, एस सी एस टी वालों के लिए दो सौ रुपये, ये इसका पीस है। और आवेदन जमा कराने की जो तिथि है लास्ट अट्ठारह सितंबर पाँच बजे, इसके बाद विचार नहीं किया जाएगा, इन्होंने साफ साफ बोल रखा है। और ये लिफाफा भेजना कहाँ है वो भी देखो, सभी तरह के पूर्ण आवेदन को बंद लिफाफे में स्पीड पोस्ट के माध्यम से और मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी और सदर अस्पताल परिसर में कोडरमा पिन कोड, ये देखिए eight two five four one zero में जमा कराना होगा। विज्ञापन संख्या देख सकते हो, पद का नाम देख सकते हो, ठीक है, और ये सिग्नेचर आप देख सकते हो। अब देखो यहाँ पे जो सिलेक्शन होगा वो तो इंटरव्यू के माध्यम से या रिटन टेस्ट के माध्यम से आपका ले लिया जाएगा। बाकी नोटिफिकेशन को हम टेलीग्राम पे डाल देंगे, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ पे ये पीडीएफ आपको फ्री में मिल जाएगा ताकि आप इसको रीड कर सको। बाकी आपके स्टेट का कोई भी अपडेट आएगा तो नर्सिंग पैरामेडिकल का अपडेट यहाँ पे आपको मिलता रहेगा।